स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए। और ज्यों का त्यों ये प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलता है, क्योंकि ये कक्षा दसवीं विज्ञान का काफी फेमस क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा भी गया है। और यहाँ से हम इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाना भी सीख लेंगे। तो कैसे करते हैं, चार चीजें आपको दी गई हैं, चार यौगिक आपको दिए गए हैं, इनके जो है हमें इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाना सीखना है। तो जैसे पहला हमें दिया गया है एथेनोइक अम्ल, फिर हमें दिया गया है हाइड्रोजन सल्फाइड, फिर प्रोपेनॉन दिया गया है, फिर यहाँ पे फ्लोरीन दिया गया है। तो देखो कैसे हम करते हैं। सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूं एथेनोइक अम्ल से। तो बेसिकली एथेनोइक अम्ल का जो फॉर्मूला है वो आपको पता होना चाहिए। ये होता है C H three C double O H. ये एथेनोइक अम्ल का क्या है, फॉर्मूला है। अब इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाने के लिए हमें बाह्यतम कोश के इलेक्ट्रॉन के बारे में जानकारी होनी चाहिए, या फिर हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होता है वो हमें आना चाहिए। तो वो कैसे पता चलेगा मैं आपको बता देता हूं। देखो, कोई भी तत्व होता है उसका परमाणु क्रमांक जो होता है उस आधार पे हम उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं। जैसे यहां पे एक कार्बन है, तो हमने यहां पे क्या किया, एक कार्बन बनाया। कार्बन के चारों तरफ, सॉरी तीन तरफ हाइड्रोजन है, तीन हाइड्रोजन, तो हमने क्या किया, यहां पे एक हाइड्रोजन बना लिया। पहले तो देखो लिखते कैसे हैं वो समझ लो। तीन हाइड्रोजन है तो एक इस तरफ, एक इस तरफ बना लिया और एक हमने नीचे की तरफ बना लिया। इसके बाद एक और फिर कार्बन है, तीन हाइड्रोजन के बाद एक कार्बन फिर से है, तो हम एक कार्बन इसके सामने यहां पे बना लेंगे। इसके बाद दो ओ है फिर एच है, तो दो ओ है तो हम ऐसा कर लेते हैं कि एक ओ यहां पे बना लेते हैं और एक ओ हम यहां पे बना लेते हैं, और उसके बाद ओ के बाद ही एच है, तो ओ के बाद किसी भी एक ओ के बाद हम एच बना लेते हैं। चलिए इसके बाद हम यहां पे एक एच ले लेते हैं। तो इसका स्ट्रक्चर समझना काफी आसान है, इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो ये तो आप करके ही आओगे, इतनी गारंटी है अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हो तो। तो सबसे पहले कार्बन के बाह्यतम कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसके लिए मैं रफ का यूज करूंगा। तो देखिए ये रफ पेपर है। अब इसमें हमें क्या करना है कि यहाँ पे कार्बन लिखना है और यहाँ पे उसका परमाणु क्रमांक लिखना है चार। तो इस हिसाब से हम कहें तो दो और फिर दो हो जाता है। आपको एक बात और पता होनी चाहिए कि पहले कोष में दो इलेक्ट्रॉन जाते हैं, दूसरे कोष में आठ इलेक्ट्रॉन जाते हैं और तीसरे कोष में भी आठ इलेक्ट्रॉन ही जाते हैं। तो पहले कोष में दो भरे जाते हैं तो यहाँ पे दो तो भर गए, दूसरे कोष में आठ भरे जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो होता है, यहाँ पे जो होता है परमाणु क्रमांक इसका कार्बन का छह होता है, थोड़ा समझना अच्छे से। तो यहाँ पे दूसरे कोष में कितने जाएंगे, आठ जाएंगे। दूसरे कोष में कितने जाते हैं, आठ, लेकिन हमें यहाँ पे कितने लेने चाहिए ताकि छह हो जाएं, चार और ले लेने चाहिए। तो दो और चार कितने हो जाएंगे टोटल छह, तो परमाणु क्रमांक इसका कितना हो जाएगा छह। तो बाह्यतम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार होते हैं, याद रखना इस बात को।
तो बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन है तो हम चारों इलेक्ट्रॉन को बना लेते हैं। एक यहाँ पे बना दिया हमने, एक इस तरफ, एक इस वाले परमाणु की तरफ और एक इस, इस वाले परमाणु की तरफ। क्लियर हुआ कि नहीं? इसके बाद ये जो दूसरा कार्बन है इसमें भी चार ही होंगे, तो हम इसको भी बनाएंगे, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगा के इस तरफ ऑक्सीजन और कार्बन के बीच में दो डबल बॉन्ड आता है, तो यहाँ पे हमें इसके दो इलेक्ट्रॉन रख देने हैं। फिर यहाँ पे एक और ऑक्सीजन है, तो यहाँ पे हम क्या, लेकिन इस तरफ भी रखना है, तो कोई एक ऑक्सीजन की तरफ डबल बॉन्ड बनेगा, एक यहाँ पे रख देते हैं और एक यहाँ पे रख देते हैं। इस तरीके से इस कार्बन के चार हमने इलेक्ट्रॉन रख दिए। पता चलेगा कि नहीं? यहाँ पे इसके तीन ही इलेक्ट्रॉन है, तो एक हम इस तरफ रख लेते हैं, तो ये हो जाएंगे इसके चार इलेक्ट्रॉन। तो इस कार्बन के भी चार हो गए और इस कार्बन के भी एक, दो, तीन और चार हो गए। अब इसके बाद हमें हाइड्रोजन का बनाना है, तो हाइड्रोजन की बाह्यतम कक्षा में एक ही होता है, तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक बना दिया और यहाँ पे भी हमने एक बना दिया और यहाँ पे भी हमने एक बना दिया। आप चाहो तो इसको अलग चिन्ह से भी बना सकते हो, जैसे रेड कलर से आप बना सकते हो, तो ये रेड कलर से एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया, रेड कलर से एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया और रेड कलर से एक इलेक्ट्रॉन, ताकि आपको अलग दिखे। अब हाइड्रोजन के भी मैं रेड कलर से बना देता हूं, तो जैसे यहाँ पे ऑक्सीजन का जो होता है, ऑक्सीजन के भी मैं रेड कलर से बनाऊंगा। ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक आठ होता है, तो पहले कोष में दो तो भर जाएंगे। देखो मैं यहाँ पे दिखा देता हूं कि ऑक्सीजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, आठ होता है। तो पहले कोष में दो भर जाएंगे, अब बचे कितने, छह, तो दूसरे कोष में हमें छह भर सकते हैं, क्योंकि अधिकतम हम आठ भर सकते हैं। तो छह बाह्यतम कोष में है, तो छह हम इलेक्ट्रॉन बना लेते हैं। तो दो यहाँ पे बनाएंगे, दो यहाँ पे बना लेते हैं और दो इलेक्ट्रॉन हम यहाँ पे बना लेते हैं। तो दो, दो, चार और दो, छह, तो इस ऑक्सीजन के भी छह ही होंगे, तो हम दो साइड में बना लेते हैं, ठीक है, और एक एक ऐसे बना लेते हैं। और हाइड्रोजन का भी एक है तो वो क्रॉस से बना देते हैं। चलो थोड़ा अंतर बना रहेगा, हालांकि आपको हाइड्रोजन के सबके बनाना है क्रॉस से। तो अभी मैंने नीले पे लाल बनाया है, तो ये इस हाइड्रोजन को भी नीले पे लाल ही हो जाएगा, ये तो सेम हो गया, ठीक है, तो सबके सेम हो गए। अब हमें बनाना है सर्कल, तो कैसे बना सकते हैं? देखो कार्बन अपना अष्टक पूर्ण करेगा तो उस चार इलेक्ट्रॉन उसके पास है, उसे चार और चाहिए, क्योंकि कोई भी तत्व क्या चाहता है, अपना अष्टक पूर्ण करना। तो उसके पास चार है, चार और लाएगा वो तो आठ हो जाएंगे, तो उसका दूसरा कोष पूरा भर जाएगा। तो उसे चार इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, तो वो चार इलेक्ट्रॉन एक दो इस कार्बन का भी ले लेगा, एक ये हो गया, एक दो तीन चार, तो इसका पूरा स्ट्रक्चर इस तरीके से वो बन जाएगा। ये देखिए, ये कार्बन के घेरे में आप देखो कितने इलेक्ट्रॉन आपको दिख रहे हैं, तो आप कहोगे सर चार तो ये हैं और चार ये हैं, एक दो तीन चार।
इसके बाद हाइड्रोजन का एक होता है, लेकिन हाइड्रोजन को अपना अष्टक पूर्ण करना, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? एक तो एक ही रहेगा, लेकिन इसके कोष में अधिकतम होते कितने हैं? हो कितने सकते हैं? दो हो सकते हैं। तो दो हम यहाँ पे, तो हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की कोशिश करेगा, यानी उसे एक इलेक्ट्रॉन चाहिए अष्टक पूर्ण करने के लिए। तो ये कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन, अब हाइड्रोजन अपना घेरा बनाएगा, तो हाइड्रोजन मैं पेंसिल से बना देता हूँ हाइड्रोजन का घेरा, तो हाइड्रोजन अपना घेरा बनाएगा, तो ये देखो हाइड्रोजन का घेरा अलग ही रहेगा। तो हाइड्रोजन के घेरे में दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो उसका भी अष्टक पूर्ण हो गया। यहाँ पे भी देखो दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो यहाँ पे भी अष्टक पूर्ण हो गया, और यहाँ पे भी देखो कि दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो यहाँ पे भी कार्बन का अष्टक, सॉरी हाइड्रोजन का अष्टक पूर्ण हो जाता है। अब बारी आती है इस वाले कार्बन की, तो कार्बन का घेरा रेड कलर से ही बनाएँगे। इस कार्बन को के घेरे में भी आठ इलेक्ट्रॉन आने चाहिए, तो एक इससे लेगा, दो इससे लेगा, कितने हो गए तीन, और दो इससे लेगा तो कितने, जैसे मान लो एक इससे लेगा तो हो जाएँगे ना। देखो एक, दो, तीन और एक चार, और चार इसके पास ऑलरेडी है। देखो एक, दो, तीन, चार, तो चार तो ये इसी का है, अच्छा ये वाला लेगा, ठीक है, क्योंकि देखो इस कार्बन के चार ये हैं, एक, दो, तीन और चार, तो ये तो इसी के हैं। फिर इस कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन ये ले लेगा और ऑक्सीजन की ये दोनों ले लेगा, तो दो और एक तीन और एक ऑक्सीजन का ये, तो चार हो जाएँगे, और चार इसके पास खुद है। देखो घेरा बनेगा तो समझ में आ जाएगा। ये देखो आप यहां से चलेंगे, इसका एक इलेक्ट्रॉन लेते हुए, और ये देखो इस तरीके से घेरा बन जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो ये जो है इस कार्बन में के घेरे में भी आप देखो तो आठ इलेक्ट्रॉन ही आपको मिलेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। क्लियर है कि नहीं? दो और एक तीन और एक चार और चार ये है। अब हमें इस ऑक्सीजन के भी घेरे में आठ इलेक्ट्रॉन आने चाहिए, तो ऑक्सीजन का घेरा मैं बना देता हूं अब ब्लू पेन से, ठीक है। तो छह इसके पास है, दो ये ले लेगा तो छह और दो आठ हो जाएँगे, तो ये देखो ये घेरा बन जाएगा। इसी ऑक्सीजन को देखो तो ये ऑक्सीजन के पास छह है, एक इसका और एक इसका ले लेगा तो इसका घेरा बन जाएगा, तो आठ। तो ये हाइड्रोजन भी क्या करेगा, अपना अष्टक पूर्ण कर लेगा, तो इसका एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से लेके इसके घेरे में भी दो आ जाएँगे, तो इसका भी अष्टक पूर्ण हो जाएगा। तो ये था एथेनोइक अम्ल का Lewis dot structure. I hope आपको समझ में आ गया होगा लुईस डॉट स्ट्रक्चर क्या होता है। तो ये जो तरीका है लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाने का, काफी अच्छा तरीका है और आप इसमें कर सकते हो। बस थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए किसका, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का, अष्टक वाली चीजों का पता होना चाहिए कितने, किस कोर्स में कितने जाते हैं, जैसे दो आठ आठ, ये नॉलेज होना चाहिए। हालांकि मैंने थोड़ा ऊपर ऊपर बताया है दो आठ आठ का। अगर आप पे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते नहीं बनता है तो हो सकता है कि ये video आपको समझ में ना आए ज़्यादा, लेकिन जिसका, जिस पे ऑलरेडी बनता है तो वो तो जल्दी से समझ जाएगा। अभी देखो बी पॉइंट मैं आपको कराने जा रहा हूं एच टू एस का।
तो देखो यहाँ पे H2S जो होता है उसको कैसे बना सकते हैं, काफी सिंपल है। इसमें सेंटर एटम को है, यहाँ पे S है, अब दो H है तो एक H इस तरफ बना लेना है और एक H आपको इस तरफ बना लेना है। क्लियर है कि नहीं? अभी देखो सल्फर के बाह्यतम कोश में कितने होते हैं, छह। क्यों होते हैं मैं आपको दिखा देता हूं। सल्फर का परमाणु क्रमांक होता है सोलह, देखते रहना बड़े ध्यान से। सल्फर का परमाणु क्रमांक होता है सोलह, तो जब हम इसको लिखते हैं तो दो आठ तो दस हो जाएंगे, और बाह्यतम कोश में कितने रहेंगे, छह। तो सल्फर के भी बाह्यतम कोश में छह रहते हैं। ये कोश तो भरे हुए हैं तो इन्हें बोलते हैं अंदर के कोश, बाहर के कोश में कौन है, छह। तो छह इलेक्ट्रॉन बनाना है तो एक दो तीन चार पांच छह, ये बिंदु बनाने का जो स्टाइल है वो ऐसा ही रहना चाहिए, नहीं तो आप फिर स्ट्रगल करेंगे, उतना अच्छे से नहीं बन पाएगा। यहाँ पे भी एक ले लिया, यहाँ पे भी एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, क्योंकि हाइड्रोजन के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है, ऊपर देख चुके हैं। अब सल्फर को कितना चाहिए अष्टक पूर्ण करने के लिए, छह है, उसे दो और चाहिए, तभी तो उसका आठ होगा ना तीसरे कोष में। तीसरे कोष में कितने चाहिए होते हैं, आठ चाहिए होते हैं। इसके पास है तो छह ही, तो दो और ले लेगा। तो दो किससे लेगा, ये हाइड्रोजन का ले लेगा, इसका ले लेगा। तो ये देखो इस तरीके से सल्फर अपना घेरा बनाएगा, और सल्फर के घेरे में आप देखोगे तो कितने इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, आठ, छह इसके और दो इसके। अब बात करते हैं हाइड्रोजन की, तो हाइड्रोजन भी अपना अष्टक पूर्ण करेगा, उसे दो इलेक्ट्रॉन चाहिए होंगे, तो उसके घेरे में दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो वो क्या करेगा, एक घेरा यहाँ पे बनाएगा, तो इस घेरे में भी दो आ गए, एक घेरा यहाँ पे बना लेगा, तो इस घेरे में भी आपको दो इलेक्ट्रॉन दिख जाएंगे। क्लियर हुआ कि नहीं? तो H2S भी आप पे हो जाएगा। अब बात करते हैं प्रोपेनॉन की। तो प्रोपेनॉन जो सी नंबर पे आता है, तो उसका जो सबसे पहले तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए कि फॉर्मूला क्या होता है। तो मैं पेन ले लूं, पहले लिख लेता हूं कि देखो प्रोपेनॉन को कैसे लिख सकते हैं। तो सबसे पहले तो वही चीज जरूरी है कि सी एच थ्री, फिर आपको यहां पे सी ओ, फिर आप लिख सकते हो सी एच थ्री, ये प्रोपेनॉन है। अब प्रोपेनॉन का फॉर्मूला अगर आपको पता नहीं है तो आप फिर से स्ट्रगल करने लगेंगे और आपको पता ही नहीं चलेगा कि क्या है। तो ये प्रोपेनॉन है, प्रोपेनॉन, ठीक है। तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि ये प्रोपेनॉन का फॉर्मूला है। अब इसमें आपको क्या करना चाहिए कि सी एच थ्री, अच्छा एक चीज और मैं बता दूं, अगर इसको मैं थोड़ा इस तरीके से लिखूं तो ये आएगा सी, इसके तीन तरफ इस तरीके से एच आएगा और सी ओ तो सी आएगा, फिर सी के नीचे ओ लटका देंगे डबल बॉन्ड के साथ में, और फिर आ जाएगा सी, फिर एच, फिर एच, फिर एच। ये इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लियर हुआ कि नहीं? अब सी डबल बॉन्ड ओ को ऑन कहते हैं और तीन कार्बन को प्रोप कहते हैं, इसलिए प्रोपेनॉन हो जाता है। आईयूपीएसी आपने पढ़ी हो यदि तो। तो देखो अब कैसे हम कर सकते हैं इसको, थोड़ा सा सिंपल तरीका मैं बताऊंगा। सबसे पहले इसी स्ट्रक्चर के हिसाब से लिखो कि पहले क्या है, मैं एडजस्ट कर लूं थोड़ा सा, ओके। पहले लिखेंगे कार्बन, तो यहाँ पे कार्बन आ जाएगा, फिर तीन हाइड्रोजन है तो इसको तीन हाइड्रोजन बना दो, एक दो और तीन हाइड्रोजन बना दिया। फिर कौन है? फिर आप देखोगे तो आपको एक कार्बन और दिखेगा तो आप यहाँ पे एक कार्बन और बना लोगे। फिर यहाँ पे आपको ऑक्सीजन दिखेगा तो आप यहाँ पे ऑक्सीजन बना लोगे। इसके बाद फिर कार्बन है तो कार्बन दिखेगा, फिर तीन हाइड्रोजन आपको बना लेने हैं, एक, दो और तीन। अब क्या करना है, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, चार, पहले ही देख चुके हैं, तो एक, मतलब ऐसे बना देना है, एक, दो, तीन, चार। इस कार्बन की संयोजकता भी कितनी होती है, चार, तो बना लो, एक, दो। ऑक्सीजन के सामने हमेशा दो ही इलेक्ट्रॉन रखा करो और दो इस तरफ हो जाएँगे, तो हो गए ना चार। अब इसके भी एक हाइड्रोजन के सामने एक ही इलेक्ट्रॉन रखते हैं और यहाँ भी एक, तो यहाँ बचेगा एक, तो हो गए चार। तो हर कार्बन के चार चार इलेक्ट्रॉन हमने अलग अलग तरीके से रख दिए। अब हाइड्रोजन का क्या होता है, हाइड्रोजन का एक ही होता है, तो चलो रेड कलर से इस बार बना लेते हैं हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन। तो ये देखो, ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन बना लिए। ऑक्सीजन के कितने होते हैं, छह, तो ऑक्सीजन के मैं पेंसिल से बना देता हूँ। चलिए पेंसिल से, तो एक ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा, दो, दो चार और दो छह, ये ऑक्सीजन के हो गए। ठीक है, अब हाइड्रोजन के बचे तो हाइड्रोजन के फिर से रेड कलर से एक, दो और तीन। अब आप देखो कि यहाँ पे हम कैसे कर सकते हैं। अभी देखो कार्बन की बात करते हैं तो कार्बन के घेरे में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, तो चार इसके पास हैं और चार ये अलग अलग हैं, एक दो तीन चार, चारों तरफ। देखो मैं घेरा बनाऊँगा रेड कलर से तो दिख जाएगा, रेड कलर का घेरा देखो कार्बन का, ये देखो आप, दिख गया कि नहीं? तो देखो चार ये हैं और एक दो तीन चार, तो आठ इलेक्ट्रॉन आ गए। इस कार्बन में भी आठ इलेक्ट्रॉन, तो चार इसके पास है, दो इसके ले लेगा, तो दो और दो ये है, तो ये तो बहुत सिंपल बन गया। देखो आप, ऑक्सीजन से दो ही लेता है कार्बन, दो, दो चार, दो छह और दो आठ। अब इस कार्बन में भी आठ होने चाहिए, तो देखो एक दो तीन चार बाहर से दिख रहे हैं और चार अंदर हैं, तो इस कार्बन का घेरा भी कुछ इस तरीके से हम बना सकते हैं। अब बचा क्या, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के सर्किल में नीले कलर से बनाऊँगा तो इनको बनाना काफी सिंपल होता है। ये देखो अलग ही दिखते हैं, और ये यहाँ पे इस तरीके से बना लेगा, ये इस तरीके से बना लेगा, और ये जो है इस तरीके से। अब ये जो सर्किल है ऑक्सीजन का वो कैसे बनेगा, काफी सिंपल, छह इसके पास है, दो इसके इस तरफ से साझेदारी हो जाएगी। ये देखो आप स्ट्रक्चर प्रोपेनॉन का बना लोगे कि नहीं, बस बनाने की प्रैक्टिस कर लो, ज्यादा कठिन कुछ भी नहीं है। बस आखिरी वाला बचा है, क्या है, एफ टू, तो मैं एफ टू का भी दिखाई देता हूँ। एफ टू, तो एक एफ इस तरफ बनेगा, एक एफ यहाँ पे बन जाएगा। आ, इसमें एक बात याद रखना कि इसके बाह्यतम कोश में जो है सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात, हो गए कि नहीं? ठीक इसी तरीके से इसके सामने बस एक रखना, बाकी एक, दो, छः ऐसे बना सक, बना लेना। फिर क्या करोगे, अब इसका ऑक्सीजन, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो ये घेरा इस तरीके से बना लेगा और ये वाला घेरा इस तरीके से बन जाएगा। तो इस, इसके सर्कल में भी आठ होगा, इसके सर्कल में भी आठ होगा, तो ये एफ टू हो गया। ऐसे ही बनाते हैं और आप इसको पूरा अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना बनाने की, ठीक है। तो I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये जो है परीक्षा में आने की संभावना है। मैं आपसे बार-बार कह रहा हूँ कि ये परीक्षा में आ सकता है, इसलिए आप इसकी तैयारी पहले करेंगे और इनको बना के देखेंगे। कई बार परीक्षा में आ गया है इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए। और बाकी के और videos ऐसे ही इंपॉर्टेंट अगर देखना चाहते हो तो यूट्यूब पे सर्च करोगे free online coaching, तो आपको बहुत सारे videos ऐसे मिलेंगे जो डायरेक्ट हिट करते हैं। ऐसे क्वेश्चन मैं, मैंने करवाए हैं कि डायरेक्ट एग्जाम के लिए हिट कर जाते हैं, तो आपका कोई भी टाइम वेस्ट नहीं होगा। छोटे समय में, कम समय में आपको बड़े-बड़ी चीज़ें समझा दी जाएंगी। और ऐसे ही लगभग गणित विषय भी मैंने करवाया है, तो वो भी आप देख सकते हो और काफ़ी हेल्प मिलेगी। I hope मैं आपकी मदद कर पाऊँगा, मुझे ऐसा लगता है। अब फिर जितना भी कर पाऊँ, बाकी ठीक है, कर लेना इसको। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। अगर video से थोड़ी सी भी हेल्प हुई है तो video को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय, thank you.